असलाम अलेकुम गुट मॉर्निंग गुट मॉर्निंग पाकिस्तान कैसे हैं आप लोग ठीक ठाक है मज़े में वैसे आपको पते हैं जो माएं हैं ना उनका मूड सुबसुबा होना बहुत अच्छा बहुत जरूरी है उसकी वज़ा ये है कि वही अपने बच्चों को सोते से नहीं जब वो उठरे होते हैं तो वो उसकी वज़ा से उनका पूरा दिन खराब हो जाते हैं आपने मिया को प्यार से आफिस भीजना जो है उनके सारे दिन की दिन को अच्छा बनाने की जमानत होती है अपना मूड सुबसुबा अच्छा रखा करें और फिर आ के मेरा शो और देखा करें अच्छा साफ सी बात है क्योंकि इस वीक पर हम खांदान के चटखारों की रिष्टे की चटखारों की बात कर रहें सो आप अगर मेरी बड़ी अब्जर्वेशन है खांदानों पर क्योंकि हम जो भी वीक करते ना चाहे वो घ्रेलू ही बाते कि उन्हों रिसर्ट जरूर करते हैं सब को बिठाते हैं पूछते हैं और मैं सबसे बाहर भी पूछती रहती हैं उन दोस्तों से सो खांदान आपको दो तरांके मिलेंगे एक खांदान ऐसा होगा जिसको पता ही नहीं सगी बेहन के घर में क्या हो रहा है बच्चे कौन सी क्लास में है बच्चों का रिजल्ट क्या आया है कोई बिमार है बहू आने वाली है या बहू के बच्चा होने वाला है बहुत ही ल अगर बिल्कुल, बिल्कुल कटके रहते हैं, जब बच्चे की मिठाई आती है, तो पता चलता है, ओ अच्छा, बच्छा हो गया, जब शादी का कार्ड आता है, ओ अच्छा, रिष्टा तैय हो गया, शादी का कार्ड आने के बाद, अगर आप देखें तो, I don't know, कुछ लोग ऐसे ही खांदानों को पस्त करते हैं, बहुत हमारे बीच में इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए, पता नहीं चलना चाहिए, क्या है, क्या है, क्या है, खामखाई में हमें फजूल मश्वरें नहीं देने चाहिए, मगर, वाइस वरस मश्रम करते हैं, फिर रिष्टा कराना है, तो भाई, दीनचाओ चक्कर लगते हैं, उस घर में अगर लड़की वालों को सबस्ता आज सबस्क्राइबर्ण, तो तो कभी एक रिष्थेदार के साहिए, जब दूसरे रिष्थे दार के साथ जाएंगे को भी तीसरे, और पू और अगर किसी एक सास की बहु करी है तो सास की जितनी भी खांधान की है, आरे है सारे जितनी भी अरीज करीब करिष्टदार है, वो सब मश्वरी दिर आ होती है, अपनी बहु को ऐसे रखो, सु मतलब ठीक ठार कि इंटेफरेंस, अक्सर ऐसा भी होता है, अरे हाई तुपारे फ्रिज की सफाई नहीं हुई भी देखो बहु कुछ टाइक नहीं रखती तो आ के पडोसों ने भी बोलती यह मतलब जिसको टांग अडाने का शौक है वो सब टांग अडा रहे होते हैं अगर अगर आप शौक है लोकि अजरी корव देखें वास ब्राट माट सबाग जाएक बाता पार्ट है अगर आप किसी दुख से गुजर रहे तो आपकी हल्प करने के लिए हमेशा किसी भी लालच की बगएर वो रिष्टेदार आपके साथ होते हैं अगर आपका अकीला पन है अगर आपके घर में इंतकाल हो गया है सो हमेशा कोई ना कोई आके भी तीन दिन हम रह लेंगे तीन दिन आप रह लीजेगा तीन मतलब एक महीना डेड़ महीना तो पता ही नहीं चलने देते कि घर में कोई सोग है अपनी इस महाबबत और अपनी इस इंटरफेरेंस के थूँ सो कभी कबार ऐसा होता है कि खानदान की इंटरफेरेंस और खानदान का जुड़ा होना बहुत ही करामत साबित होता है और कभी कबार ऐसा होता है कि इतने जुड़ेपन होने की वज़ा से बहुत सारे घर भी बरबात हो जाते है लेकिन अभी हम एक ऐसे खांदान को बुला रहे हैं और मैं पॉजिटिव साइट पर बोलूगी चो एक दूसरे से बहुत जोड़ावा है एक दूसरे के हाल एहवाल एक दूसरे को हेल्प करना एक दूसरे को सपोर्ट करना एक दूसरे को मश्वरे देना ये कोई इन से सीखे और ना सिर्फ ये दुख सुक में साथ होते बैकि खुशी के एल्वन में भी हमेशा साथ नजर आते है और धूम दड़के से हर इवेंट को हर चोटी चोटी चीज़ को सेलिबरेट करते है चाहे वो किसी भी बच्चे की पैदाईश हो चाहे वो किसी भी भाई की या बेहनों की शादी हो और हमेशा अपने जो बुजर्गें उनका जिकर इतनी महबबत इतनी प्यार इतने अदब से करते जिस से नजर आता है कि खानदान ऐसे होने चाहें तो रिष्टो के चटखारे में आज आपकी मुलाकात होगी आपकी फिवरिट पस्टालिटी जवेरिया सौथ की पूरे फैमिली से पूरे मेके वालों से जो ऐसे जुड़े में ऐसी बॉंडिंग है कि इस फैमिली को कोई अलग नहीं कर सकता आईए यह जो राज है कि बॉंडिंग या महाबबत की सपोर्ट की यह जानते है और बहुत सारी मज़े मज़े की बाते जो शायद आपने इससे पहले नहीं सुने होगी इस पामिली से और साथ साथ खास पकवान जो इनके घर में बनाया जाता है उसकी रेसिपी होगी आज आउट तो रहिए मेरे साथ गुड मॉर्निंग पाकिस्तान में रिष्टो के चट्खारे में आपकी फेवरेट सेलिबरिटी आज अपनी पूरी पुरे मेक्ये वालों के साथ हमारे शोपे गुड मॉर्निंग